ऑल राइट, तो नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं Delhi university joint admission test के बारे में, यानी कि DU JAT के बारे में। मैं आपको बताऊंगा कि BBA कराने वाले कौन से कॉलेजेस हैं, BMS कराने वाले कौन से कॉलेजेस हैं और BBE कराने वाले कौन से कॉलेजेस हैं। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि DU JAT इस बार होने वाला है या फिर नहीं होने वाला है, और नहीं होने वाला है तो फिर क्या होगा DU JAT के बजाय, किस तरह से आपका admission होगा इन कोर्सेज के अंदर। सो, हम लोग धीरे धीरे अच्छे से इस चीज़ पर बात करते हैं, एक भी पॉइंट छूटने ना पाए। ओके, सो सबसे पहले देखो DU JAT जो है वो है Delhi university joint admission test, जिसके थ्रू Delhi University के अंदर आपका admission होता था BBA के अंदर, बैचलर इन बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन जिसको बीएफआई भी बोला जाता है। इसके अलावा BBE के अंदर बैचलर इन बिजनेस इकोनॉमिक्स के अंदर, इसके अलावा BMS bachelor in management studies के अंदर। सो इन कोर्सेज के अंदर DU JAT से पहले admission हुआ करता था। जो एलिजिबिलिटी थी पहले की, आपके ट्वेल्थ क्लास के अंदर 60% कम से कम मार्क्स होने चाहिए बेस्ट ऑफ फोर के अंदर, और बेस्ट ऑफ फोर के अंदर आपको इंक्लूड करना ज़रूरी है मैथमेटिक्स और इंग्लिश को। ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था, अगर आप इसको क्रॉस कर जाते हैं तभी आप DU JAT का एंट्रेंस दे सकते थे। अब बात करते हैं कि बैचलर इन बिजनेस इकोनॉमिक्स से रिलेटेड कौन कौन से Delhi University के अंदर कॉलेजेस थे। वो पहले भी थे और वो अब भी हैं। admission प्रोसीजर चेंज होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सो, जो bachelor in business economics colleges कराते हैं वो है Aryabhatta college, B R Ambedkar college, C V S college of vocational studies, Gargi Lakshmibai, Maharaja Agrasen, Shivaji, Guru Gobind Singh, Guru Nanak Dev Khalsa और गुरु तेग बहादुर खालसा कॉलेज। तो ये जितने भी कॉलेज मैंने बताए हैं ये बैचलर इन बिजनेस इकोनॉमिक्स कराते हैं, जिससे आप DU JAT के थ्रू admission ले सकते थे। अब हो सकता है admission प्रोसीजर चेंज हो जाए, लेकिन कॉलेजेस तो वही रहने वाले हैं। सो ये इन्फॉर्मेशन तो आपके काम आने ही आने वाली है। इसके बाद वो कौन से कॉलेजेस हैं Delhi University के जो BMS कराते हैं, बैचलर इन मैनेजमेंट स्टडीज़ कराते हैं। सो वो कॉलेजेस हैं आर्यभट्टा है, सीवीएस है, दीनदयाल उपाध्याय कॉलेज है, केशव महाविद्यालय कॉलेज है, रामलाल आनंद कॉलेज है, रामानुजन कॉलेज है, शहीद राजगुरु कॉलेज है, Shaheed Sukhdev college of business studies है जो कि नंबर वन कॉलेज है, और गुरु गोबिंद सिंह कॉलेज है। इसके बाद बात आती है BBA बीएफआई कराने वाले कौन कौन से कॉलेजेस हैं, तो उसके अंदर Shaheed Sukhdev college है और शहीद राजगुरु कॉलेज है। सो, अगर मैं बात करूं जॉब्स की, प्लेसमेंट्स की, तो यहाँ पर आपको डेटा एनालिस्ट की जॉब मिल सकती है और भी कुछ इसी फील्ड के अंदर आपको जॉब मिल सकती है। जो यहाँ पर कंपनीज आती है वो है डेलोइट है, बेन है, गूगल है, तो इस तरह की कंपनीज यहाँ पर ज़्यादा आती हैं। और Shaheed Sukhdev college जो है वो तो बेस्ट कॉलेज है। सो, अगर मैं पैकेज की बात करूँ तो वहाँ पर तो आपको average package six to seven lakh per annum मिलता है। और अगर मैं बात करूँ हाईएस्ट पैकेज की तो सेवनटीन टू ट्वेंटी एल पी मिलने के चांसेस हैं। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं शहीद सुखदेव के अलावा जो दूसरे डीयू के कॉलेजेस हैं उनके क्या पैकेज हो सकते हैं, सो उनके तो तीन से चार लाख पर एनम एवरेज पैकेज होते हैं। सो अब हम बात करते हैं कि प्रीवियस एग्ज़ाम पैटर्न क्या था DU JAT का और अब क्या होने वाला है। और ये एजम्पशन होगी कि क्या होने वाला है, लेकिन मैंने काफ़ी कुछ देखा है इसके बारे में, आर्टिकल्स पढ़े हैं, उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ। सो प्रीवियस एग्जाम पैटर्न जो था DU JAT का, उसके अंदर क्या था कि 100 क्वेश्चंस आते थे, 25-25 नंबर के चार सेक्शंस होते थे 25-25 क्वेश्चंस के, जिसमें से 25 जो क्वेश्चंस होते थे वो होते थे आपके क्वांटिटेटिव एबिलिटी के ऊपर। 25 नंबर का जो 25 क्वेश्चंस का जो सेक्शन होता था वो होता था रीजनिंग एंड एनालिटिकल एबिलिटी पे। 25 क्वेश्चंस का जो सेक्शन होता था वो होता था जनरल इंग्लिश, और लास्ट जो सेक्शन होता था वो होता था बिजनेस एंड जनरल अवेयरनेस। तो इस तरह से 100 क्वेश्चंस अलग अलग सेक्शंस से होते थे। और जो आपका admission होता था वो सिर्फ और सिर्फ एंट्रेंस के बेसिस पर नहीं होता था। उसके अंदर क्या होता था कि 65 जो प्रायोरिटी थी, 65% की प्रायोरिटी वो दी जाती थी आपके entrance exam को, और 35% की प्रायोरिटी दी जाती थी आपके ट्वेल्थ क्लास के परसेंटेज को। तो दोनों को मिलाकर एक ऐसा फ्रेमवर्क बनाया जाता था कि जिससे आपका admission हो जाता था उन कोर्सेज के अंदर। सो आप अब लोग आप लोग सोच रहे होंगे कि यार ये लैपटॉप क्यों रखा है जब तुम्हें कॉपी में ही लिखना था, तो <laughs> हवाबाजी। सो हाँ चल गया। <laughs> सो, अब हम बात करते हैं कि आ, नया admission प्रोसीजर क्या हो सकता है। तो आप सभी को पता हुआ कि जब से न्यू एजुकेशन रूल्स आए हैं तो उसके अंदर कहा गया है कि सभी यूनिवर्सिटीज़ का, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ का, जिसके अंदर 54 इंक्लूडेड है, सो उन यूनिवर्सिटीज़ का एक ही entrance exam होगा। तो अब क्या होने के चांसेस है जो मुझे लग रहा है, जैसे Delhi University अपना DU JAT कराती थी, उसके अंदर तीन कोर्सेज होते थे। अब जो जो यूनिवर्सिटी, जो जो कॉलेज मान लीजिए BBA कराता है, तो उन सभी के लिए एक ही entrance exam होगा। अब मान लीजिए अगर DU JAT हट भी जाता है तो भी आपको स्पेसिफिक BBA का जो entrance exam है वो देना होगा। अब मान लीजिए BBA Delhi University कराती है, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी कराती है, सिम्बायोसिस कराती है, इसके अलावा जो नरसी मोंजे है वो कराती है, इंद्रप्रस्थ कॉलेज, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी जो है वो कराती है। सो हो सकता है उन सभी यूनिवर्सिटीज़ का जो भी उस 54 की लिस्ट में है, उन सभी यूनिवर्सिटीज़ का एक ही entrance exam हो BBA का। अब हो सकता है DU JAT हट जाए, BBA का अलग एग्जाम हो, BBE का अलग एग्जाम हो, इसके साथ साथ BMS का अलग एग्जाम हो। सो इस तरह से आपका एग्जाम हो सकता है। इसके साथ साथ एक चीज़ और है कि अब इससे क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेज हो सकते हैं, मैं अक्सर बताता हूँ, लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया था मैंने दूसरे पर्सपेक्टिव से। सो इसके अंदर एक चीज़ ये हो सकती है कि जो ट्वेल्थ क्लास की आपकी प्रायोरिटी ऐड की जाती थी 35% की पहले admission के लिए, अब उसको डिमोलिश किया जा सकता है कि मतलब उसके उसको डिग्रेड कर दिया जा सकता है उसकी वैल्यू को। हो सकता है पूरा का पूरा एंट्रेंस बेस्ड ही आपका admission हो। इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो एग्ज़ाम पैटर्न होगा हो सकता है वो चेंज हो जाए, लेकिन जो एग्ज़ाम का सिलेबस होगा वो चेंज नहीं होता। हो सकता है थोड़ा बहुत चेंज हो जाए, लेकिन बिल्कुल भी मतलब ऐसा नहीं हो सकता कि पूरा ही चेंज हो जाए, क्योंकि जो एग्ज़ाम बनाया जाता है वो उस कोर्स को देखकर बनाया जाता है। सो इसलिए सिलेबस चेंज होना मेरे हिसाब से इम्पॉसिबल है। पैटर्न ज़रूर चेंज हो सकता है, सो मुझे ऐसा लगता है। इसके साथ साथ अब admission कैसे होंगे, तो ये हो सकता है कि जितने भी कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ वो कोर्स करा रही हैं, आपको फॉर्म भरना पड़े, उसके बाद आपका entrance exam हो, एंट्रेंस आने के बाद आपका रिजल्ट आए, रिजल्ट आने के बाद डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ की कट ऑफ आ जाएगी और कट ऑफ के बाद आप अगर किसी कहीं पर आपका admission हो रहा है तो आप वहाँ पर admission ले सकते हैं। सो, मुझे ऐसा लगता है कि इस बार इस तरह से एडमिशन्स होने वाले हैं और 99% चांसेस हैं क्योंकि गवर्नमेंट ने बोल दिया है कि एक ही entrance exam होगा एक कोर्स के लिए। सो, जैसे ही Delhi University की बुलेटिन आती है मैं आपको एग्जैक्टली बता दूंगा कि क्या होने वाला है। अभी फ़िलहाल तो सिर्फ एजम्पशंस ही हैं। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और DU JAT के बारे में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। सो आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबा सकते हैं क्योंकि हमें अभी इस चैनल को थोड़ा सा और ग्रो करना है, अभी सिर्फ शुरुआत है। सो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। आप लोग मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। शुक्रिया।